नमस्कार सातियों सत्य की खोज में आपका स्वागत है दोस्तो वीडियो सुरू करने से पहले आपसे कहना चाहूंगा कि अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले लाल वाले बटन पे क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बैल आइकन को दबा दीजिए जिसे हम जो वीडियो बनाएंगे सबसे पहले आपको मिल जाएगा साथ गुजारी सोर करना चाहूँगा कि अगर आप लोगों को हमारा काम अच्छा लग रहा है हमारी पूरी टीम का काम अच्छा लग रहा है तो आप सभी लोगों से गुजारी से आप लोगों हमें फाइनिंसली सपोर्ट भी कर सकते हैं फाइनिसली सपोर्ट करने के दो तरीके हैं या आप हमें सुपर थैंक्स के जरीए फाइनिसली सपोर्ट दे सकते हैं या फिर सामने दिये गए QR कोड को स्कैन करके आप हमें फाइनिसली सपोर्ट दे सकते हैं साथियों आपके सहयोग का मैं इंतजार करूँगा तो साथियों आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि यहाँ पर हिंदू ही नहीं मुस्लिमों ने भी बॉद्धों की विरासत को हडपने का काम किया है तो आज का जो वीडियो है वो एक ऐसी जगा का वीडियो है यहाँ पर तथागत बुद्ध जी के परम उपासक कहे जाने वाले महान राजा समराट असोक मौर के अभिलेख को नीचे दवा करके उपर मजार बना दी गई है और वहाँ पर ताला डाल दिया गया है तो आज ऐसे ही एक राज से परदा उठाने वाला हूँ एक ऐसी मजार से जहां मजार के नीचे आपको तथागत बुद्ध के परम उपासक कहे जाने वाले महान राजा समराट असोक मौर की दास्तान छिपी है तो आपको लेकर के चलने वाला हूँ बिहार के रोहतास जिले के सासाराम सहर के नस्दीक में वहाँ पर आप लोगों को प्रिय दर्सी चक्रवरती समराट असोक जी का एक लगु सिला लेख वहाँ पर कैद करके रखा गया है तो साथियों आए सुरू करते हैं इस वीडियो को बस बुजारी से ही है कि वीडियो को पूरा देखेगा तो आए सुरू करते हैं साथियों बिहार प्रदेश के रोहतास जिले के सासाराम जगे पर प्रिय दर्सी समराट असोक जिनका एक लगु सिला लेख जो की पिछले 23 सालों से कैद करके रखा गया है यहाँ पर भारतिय पुरातन विभाग द्वारा सिला लेख को छुडाने के लिए यहाँ पर भारतिय पुरातन विभाग ने कई कोशिसें की लेकिन वो सारी की सारी कोशिसें नाकाम रही क्योंकि वहाँ पर धर्म के अंधे लोगों ने एक मजार बना करके रखा हुआ है और उस स्थल को गेट लगा करके बंद कर दिया गया है जहां पर जो दरगाह है उस दरगाह के नीचे हमें कई सारे बहुत से प्राचीन से प्राचीन काल के समय के अवसेस दिखाई देते हैं जो की महान राजस समराट असोक कालीन है जहां पर उन अवसेसों को नीचे दबाया गया है और उसके उपर वहाँ पर एक मजार को स्थापित कर दिया गया है। एक हजार उपवन होता है। जिस राह से भगवान बुद्ध ने ज्ञान प्राप्ति के बाद सारनात की यात्रा की थी उसी मार्ग में यह स्थान आता है। यह एक प्राचीन मार्ग होने के साथ साथ बहुत धम का केंदर भी रह चुका है। इसके कारण यहां स्थित दरगाह के नीचे आज भी अवसेस दिखाई देते हैं। प्राचीन काल में बहुत से थेरवादी भिखु रहा करते थे। इसके पुखता सबूत भी पहाडी पर बहुत ही ज्यादा संख्या में मिलते हैं। बहुत दिनों तक यह जगे लोगों से अंजान थी लेकिन इसे अंग्रेजों द्वारा खोजा गया था। सन 1917 के आज़ पास घोसित कर दिया गया था कि यह जो जगा है यह असोक कालीन है पुरातन विभाग ने यहाँ पर पूरी तरीके से खोज करके यह साबित कर दिया था। और साथी साथ यहाँ पर बहुत से अवसेश जैसे समराट असोक के सिला लेख उनके समय की पुरानी सी पुरानी चीज़ें यहाँ से अवसेश के तोर पर मिली हुई हैं लेकिन 2005 में यहाँ पर एक मजार बना दिया गया। इसके साथ साथ जब मजार बन गई तो उन सिला लेखों को नीचे दबा दिया गया और 2005 में पूरी तरीके से इस जगे को मुस्लिम समुदाय के लोगों ने अपने कबजे में ले लेकिन पुरातन विभाग ने यहाँ पर कई बार कोशिस की उस सिला लेख को हटाने के लिए वहाँ से ले जाने के लिए लेकिन वो लोग नाकाम रहे वहाँ पर हो रहे अतिक्रमन जिसको रोकने की पूरी की पूरी कोशिस की थी पुरातन विभाग ने लेकिन वो भी उसमें नाकाम रहे यहाँ पर पुरातन विभाग के डायरेक्टर ने बहुत बड़ी मसकत की समरा असो का सिलालेख वहां से हटा दिया जाए अक्टूबर 2022 के आसपास यहां पर जो सिलालेख है उसको पुरातन विभागने पूरते हैं कबजे में लेकर के वहां के लोगों के द्वारा वहां जो मजार थी वहां के लोगों के द्वारा उसमें ताला डाल करके उस चाभी को देख सकते हैं हालाकि वहां पर ताला पड़ा हुए लेकिन आपको सिलाले को देखने को मिल जाएगा लेकिन उससे पहले उस सिलाले को देखने भी नहीं दिया जाता था कुछ प्रमुक समुदाय के लोग वहां पर जिन लोगोंने मजार बना के रखी है उन्होंने उस सिलाले को देखने पर भी पाबंदी लगा के रखी हुई थी बताया जाता है यह जो स्थल है यहाँ पर जब भगवान बुद्ध को ज्यान प्राप्ति हुई थी तब ज्यान प्राप्ति होने के बाद भगवान बुद्ध लोगों को दिक्षा देने के लिए सारनात की यात्रा किये और उस यात्रा के दोरान इस जगे पर सारनात के तुरंत बाद में दूसरा धम्म उपदेश यही पर दिया था यहां पर भी पंच वरगिये लोगों को दथागत बुद्ध ने धम्म उपदेश दिया था और वही पर समराट असोक ने अपने द्वारा वो जो सिलालेख है वह पारे में आप लोगों को समझाते हैं यह आप लोग देख रहे हैं यहां से कुछ सब्द आप लोगों को दिख रहे होंगे और समझ रहे होंगे यहां पर देखे यहां एक दरगाह है साथियों देख सकते हैं यह जो दरगाह है इस दरगाह का नाम है हसरत सयद अमीर नाम से ये दरगा आप लोग देख सकते हैं ये जो हसरत सयद अमीर नाम से ये दरगा है और इसी दरगा के नीचे उस सिला लेक को दबाया गया है तो आईए देखते हैं उस सिलालेक को और सिलालेक में देखते हैं कि जो हसरत सयद अमीर जो दरगा है उसके नीचे सिलालेक में लिखा क्या है आप लोग हिंदी में उसका अर्थ समझेंगे सिलालेक में देवों के प्रिय ने कहा है वह ड़ाई साल से अधिक समय से उपासक हैं लेकिन विकास में कोई व्रधी नहीं हुई है अब वह संग के साथ एक साल से अधिक समय से हैं वह कहते हैं इस काल में जम्बू द्विब में देवताओं का मनुस्यों से मिलन नहीं होता था यहां पर साथियों देवताओं सब्द का अर्थ जो है उस समय पर ग्यानियों से हुआ करता था जो महान लोग होते थे ग्यानी होते थे उनको देवता कहा जाता था और यहां प प्रियोग में आता था अब देवताओं का मनुस्त से मिलन हो रहा है यह पराकरम यानी परिस्रम का फल है यह न केवल महान लोगों के लिए बलकि आम लोगों के विपुल परिस्रम से स्वर्ग में आरोह संभव है इसलिए आम और बड़े लोगों को ऐसे परिस्रम करने की घूसडा की गई है सीमा पर बसे लोगों को या जानना चाहिए कि ऐसा ही पराकरम चीर काल तक होता ही रहेगा यह ऐसे ही बढ़ेगा यह दिन बदिन खूब बढ़ता जाएगा यह बिना किसी रुकावट के दिन बदिन बढ़ता ही जाएगा यह गोसडा दो सफल राते घर से दूर जागरत रहकर की गई है 256 दिन समय दूर रहकर यह लेखन पत्थर की चटानों पर जिस स्थान पर स्थम्भ हो उसे स्थम्भ पर लिखवाने जानी चाहिए साथियों यह बाते यहां पर लिखी होई हैं लेकिन इसमें कुछ सब्द मैं केलियर कर देना चाहूँगा इसमें देवता और स्वर्ग सब्द का प्रियोग हुआ है तो जित देवता सब्द का प्रियोग हुआ है उस समय पर देवता बौध विक्षू और ग्यानियों को कहा जाता था और यहां पर बौध विक्षू के लिए देवता सब्द का प्रियोग होता था और जहां पर साफ साफ ये दर्साती हैं कि हमारे कितने अच्छे समराट असोग थे जिनों ने ऐसी बाते लिखवाई और किस तरीके से कारे को उस समय पर करते थे जैसे कि आज के समय में व्लॉगर जो होते हैं वो अपना वीडियो अपलोड करते हैं व्लॉगिंग की तरहा उसी प्रकार से उस समय के जो सिला लेख पर लिखवाने का काम समराट असोग जी कर रहे थे वो कितना ही खुपसूरत और बेहतरीन एतिहास कालेन था साथियों तो आप देख सकते हैं किस प्रकार से यहां पर हमारे देश में हमारी विरासत को हडपने की पूरी की पूरी कोशिस की जाती रही है लेकिन हमें ये जानने की जरूरत है, हमें विशार करने की जरूरत है कि सच क्या है और जूट क्या है किस तरीके से हमारे तथागत बुद्ध के परम उपासक समराट सोक मौर के अभिलेग को नीचे दबा दिया गया फिर उस जगे पर एक बहुत बड़ी दरगाह का निर्मार किया गया जहां पर तथागत बुद्ध जी ने दूसरी धम देशना दी थी, धमो पुदेश दिया थ तो आपको विचार करना है, सोचना है, समझना है और इस जो ये दरगाह बनी जिसका नाम है हजरत सयद अमीर जो कि यहाँ पर उपस्थित है अभी भी दिख रही है तो इसको आप लोग समझें, विचार करें हाला कि वहां कि जो चावी है आज के समय में अर्कलोजिस्ट ल चैनल को सब्सक्राइब करेंगा और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों में शेयर करेंगा जिससे लोगों की आखें खुल सकें, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और जानगारी के साथ तब तक के लिए, नमस्कार